हेलो फ्रेंड, मैं रेनू और आप सब कैसे हो फ्रेंड? तो अब मार्च की स्टार्टिंग है फ्रेंड्स और गार्डन में जितने भी हमारे समर प्लांट थे अब सब में नई नई शूट्स वगैरह निकल आई हैं और सब में अच्छी सी ग्रोथ शुरू हो गई है। और हमारे वहीं पे विंटर फ्लावरिंग प्लांट जो हैं अब जाने की तैयारी कर रहे हैं, अब ख़त्म हो रहे हैं और हमारे यहाँ गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ती है, इसलिए बचाना बहुत मुश्किल होता है। हम लोग ज़्यादा दिन तक नहीं बचा सकते हैं। लास्ट ईयर बहुत बारिश हो रही थी, आप लोगों को याद होगा, बहुत ज़्यादा एक दो दिन छोड़ के रोज़ बारिश हो जाती थी, तो काफ़ी लंबे टाइम तक हमारे प्लांट चल चुके थे। तो इस बार बहुत मुश्किल है, इस बार बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ रही है फ्रेंड्स और हमें प्लांट बचाना मुश्किल हो रहा है। आप मेरा कलांचू देख सकते हैं, ये मैंने कटिंग लगाई थी अक्टूबर में और आप देख सकते हैं कि मेरा पूरा पॉट जो है ये भर गया है और देखिए कितने अच्छे से इसमें फ्लावरिंग हो रही है। देखिए मैं इस तरह से दिखा रही हूँ आपको, बहुत अच्छा लग रहा है। ये सब मैंने कटिंग से लगाया हुआ प्लांट है और देखिए बहुत अच्छे से ये इजी टू ग्रो होता है फिर और ये लग जाता है। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी फ्लावरिंग मुझे ये दे रहा है। केयर की ज़रूरत नहीं होती है, ये देसी कलांचू है फ्रेंड्स और बहुत अच्छे से आपके गार्डन में ये चल जाता है। इसको बचाना भी थोड़ा सा रेनी सीज़न में प्रॉब्लम होती है। बाकी summer में इसको आप हर प्लांट के बीचों बीच में छुपा के रख दें ताकि इसको नमी मिलती रहे और ये अपने से अच्छे से अपने टाइम पे ये ग्रो हो जाता है। summer में आप प्लांट्स को ग्रीन नेट के नीचे रखें तो प्लांट्स की लाइफ बढ़ जाती है फ्रेंड्स। और जिस तरह हम लोग विंटर में अपने प्लांट्स को दूर दूर रखते हैं ताकि उनको धूप लग सके, तो हम लोग summer में अपने प्लांट्स को पास पास रखते हैं ताकि उनको नमी मिल सके और एक दूसरे के पास पास रह के उन्हें गर्मी का एहसास कम हो। तो फ्रेंड्स आप लोग अपने प्लांट्स को अब पास पास रख दें और ग्रीन नेट में रख दें या सेमी शेड में रख दें, तो ये आप ज़रूर कर लें। दूसरा जो है फर्टिलाइज़र आप अपने प्लांट में दे दें। जैसे हमारे कलांचू खिल चुके हैं तो अब इनको फर्टिलाइज़र की ज़रूरत नहीं है फ्रेंड। अब ये अपनी लाइफ साइकिल पूरी कर चुके हैं और इनको अब जब हमारे यहाँ से प्लांट जब ये ये जो फ्लावर हैं ये सूख जाएंगे तो हमको यहाँ से इनको कट कर देना है, ठीक है। एक बार ही ये फ्लावरिंग करते हैं फ्रेंड, बार बार नहीं करते हैं और ये काफ़ी लंबे समय तक टिकते हैं। जैसे कि मैंने आपको वीडियो दिखाई होगी तो मेरे ख्याल से ये मेरे यहाँ बीस पच्चीस दिन से तो खिले हैं और अभी काफ़ी दिन तक ये चलने वाले हैं।
यहाँ से इनको कट कर दूँगी मैं और इनको फिर सेमी शेड में रख दूँगी। और फिर अक्टूबर में मैं फिर ढेर सारी कटिंग लगाऊँगी और बहुत से प्लांट बनाऊँगी। मैं एक छोटा सा बेबी प्लांट लाई थी। टेन रुपीज़ का था शायद कि थर्टी रुपीज़ थर्टी रुपीज़ का प्लांट था। और देखिए मैंने एक प्लांट से कितने ज़्यादा प्लांट बना लिए हैं। देखिए काफ़ी दूर तक है और बहुत ही खूबसूरत लगता है। छोटी से छोटी कटिंग भी इसकी लग जाती है फ्रेंड्स। मिट्टी वेल ड्रेन बनाइए, पानी नहीं रुकना चाहिए। एक पार्ट रिवर सैंड, एक पार्ट गार्डन सॉइल, एक पार्ट कंपोस्ट लेके या काउ डंग लेके इसकी छोटी अच्छी से सॉइल बना लीजिए। और मेरे कहने पे एक बार इसको अपने गार्डन में ज़रूर ऐड कीजिए। बहुत ही खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट है। एक बार फ्लावरिंग करता है मगर बहुत अच्छे से करता है। स्प्रिंग सीज़न का में फ्लावरिंग स्टार्ट हो जाती है फ्रेंड इसकी। हाइब्रिड में भी है मेरी वीडियोस। लास्ट ईयर मेरे पास बहुत से प्लांट थे, तो डिस्क्रिप्शन ज़रूर चेक किया करिए फ्रेंड्स। तो चलते हैं फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं अपने किसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक पे। तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स, हैप्पी गार्डनिंग।